घुमारवीं के गांव फागत में सड़क और पानी को लेकर ग्रामीणों का प्रदर्शन जारी रहा। देर शाम तक दोनों पक्षों और प्रशासन में गहमागहमी होती रही। आपको बता दें कि मलोट, झझवानी, ब्योल,कुठेड़ा, पपलाह करीब 7 गांव के ग्रामीणों ने सहायक अभियंता कार्यालय भराड़ी में पानी की आपूर्ति न होने पर प्रदर्शन किया और विभाग से जल्द से जल्द पेयजल आपूर्ति की मांग की। ग्रामीणों का कहना है कि पेयजल आपूर्ति न होने से उन्हें काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके बाद विभाग और पंचायत मरहाना के प्रतिनिधियों के समझाने पर ग्रामीणों ने प्रशासन को एक महीने का समय दिया। साथ ही ग्रामीणों ने चेतावनी दी कि अगर एक महीने में मलोट झझवानी फागत सड़क को बहाल नहीं किया गया तो वे अपनी मलकियत भूमि से पानी की सप्लाई बंद कर देंगे।
फागत गांव के ग्रामीणों द्वारा जो था वो आईपीएच विभाग की जो पाइपलाइन थी उसको पिछले दो दिनों से बंद किया हुआ था, क्योंकि इनका कहना था कि इनके इनकी जो सड़क है ग्राम पंचायत मरहाना के वार्ड नंबर आठ में जो है वो रमेश चंद द्वारा बंद की गई है। वहाँ पे विवादित कोर्ट केस चला हुआ है वहाँ पे, तो इस कारण जो उसने बंद की होनी, लेकिन ग्रामीणों का आक्रोश था, ग्रामीणों द्वारा पाइपलाइन बंद की गई थी। ग्रामीणों मैंने जो है वो ग्रामीणों से अनुरोध किया, यहाँ की पंतेड़ा पंचायत की लोकल वार्ड सदस्य द्वारा व मेरे साथ आए हुए मेरे दो वार्ड सदस्यों द्वारा व ग्रामीणों द्वारा फागत के स्थानीय निवासियों से अनुरोध किया गया कि पाइपलाइन को जो है वो खोल दें, हम जो है वो आप लोगों के लिए महीने में जो है वो सड़क या तो प्रशासन प्रशासन उसका उस सड़क को खुलवाए खुलवाएगा या या जो है वो हम जो अन्य सड़क का प्रावधान करने की कोशिश करेंगे। यही आश्वासन मैंने जो है वो आज ग्राम फागत में दिया है। धन्यवाद।
आज हमारा पहले तो जाना एक्शन साहब के पास हुआ और वहाँ पे हमने उनसे पूरा ये ब्रीफ से जाना कि ये क्या समस्या है, जो कि लगभग दस बारह गांव जो हैं पानी से पाँच दिनों से वंचित हैं। और एक्शन साहब ने बताया कि जो समस्या आई है पानी के बारे में, वो गांव फागत वालों ने पाइप की लाइन को क्षतिग्रस्त कर दिया है। कुछ वहाँ नट बोल्ट के द्वारा कुछ चैम्बर वगैरह बनाया था, उसको खोल दिया गया है और आज ही आप को हम इस पानी की सुविधा जो है दे देंगे और अतिशीघ्र इसको बहाल करेंगे। फिर हमारा बाद में आने पर डीएसपी साहब से मिले भराड़ी में, उन लोगों ने भी हमें आश्वासन दिया कि आज ही पूरे सिस्टम से इसको बहाल कर दे कर दिया जाएगा। लेकिन एक्शन साहब ने हमें ये बताया कि आप भी फागत में आएँ, जब हम वहाँ पे आएंगे हमारा शो करें। इसीलिए हम सभी लगभग दस बारह गांव के लोग यहाँ एकत्रित हुए हैं और ऐसा अभी मैंने फिर विभाग से बात की है कि आज ही इसका हल कर देंगे और अगर हल नहीं होता है तो अगर अगर हमें जनता को अगर रास्ता अपनाना पड़े तो उसके लिए भी हम बिल्कुल तैयार बैठे हैं। अगर इसी इसी तरीके का रवैया रहा तो किसी तरीके से कोई चीज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
आपको बता दें कि गांव झझवानी से फागत के लिए सड़क निकाली हुई थी, लेकिन झझवानी के एक व्यक्ति ने उस समय मामला दर्ज करवाया कि उसकी मलकियत भूमि से जबरदस्ती सड़क निकाली गई है, जिसके बाद काफी सालों तक कोर्ट में मामला चलता रहा और इसका फैसला न्यायालय ने व्यक्ति के पक्ष में दिया। केस जीतने के बाद इस व्यक्ति ने सड़क को करीब दो महीने से बंद कर दिया है, जिस कारण ग्रामीण सड़क की समस्या से भी जूझ रहे हैं। Bureau report, Punjab Kesari TV.